नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा जड़ी बूटी पौधा लेकर आया हूँ, जिसे ज़मीन बेल कहते हैं। और वह हूबहू आपको अमर बेल के जैसा ही दिखाई देगा। और देखने के बाद आप उसे यही कहेंगे, या तो अमर बेल है। लेकिन दोस्तों, अमर बेल में भी कई प्रजाति होते हैं। कुछ अमर बेल जो है पेड़ पौधे के ऊपर उत्पन्न होता है, जिस पेड़ पौधे के ऊपर उत्पन्न होता है, उस पेड़ पौधे को नष्ट कर देता है, खत्म कर देता है। लेकिन उन्हीं अमर बेल में कुछ ऐसे प्रजाति हैं जिसे ज़मीन बेल कहा जाता है। ये देखिए दोस्तों, ज़मीन में फैला हुआ है, मैं आपको नोच कर भी दिखाता हूँ। ये देखिए, यह एक ऐसा जड़ी बूटी है जो ज़मीन में फैल कर होता है। ये देखिए, ये अमर बेल की प्रजाति है, इसका नाम है ज़मीन बेल। दिखने में बिल्कुल सेवई जैसा दिखाई देता है, न इसमें पत्ता है, न इसमें फूल है, न इसके फली है, न इसके फल है और न ही इसके जड़ है। जड़ का भी कोई पता नहीं। ये देखिए दोस्तों, इसके जड़ का भी नहीं पता है, इसके फल का भी नहीं पता है। बस सिर्फ इसे नोचने के बाद इस तरह से यह जड़ी बूटी मिल जाता है, हासिल हो जाता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस जड़ी बूटी को पहचान चुके होंगे। पहचान के लिए मैं आपको क्या दिखाऊं, इसमें तो कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा है, सिर्फ एक बदन घिसने वाला मजना दिखाई दे रहा है या बर्तन मांजने वाला मजना। अगर जो कभी नहीं देखा है तो दूर से ही समझेगा यह कोई प्लास्टिक का वस्तु है, चीज़ है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ चारों तरफ यही जड़ी बूटी फैला हुआ है और मैं आज इसी जड़ी बूटी के फायदे के बारे में आपको बताऊंगा, देख लीजिए। तो दोस्तों, यह भी जड़ी बूटी किसी जड़ी बूटी से कम नहीं है, यह अमर बेल का ही एक प्रजाति है और इसके फायदे अमर बेल के समान हैं। तो चलो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस जड़ी बूटी को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फायदे के बारे में हम जानें कि यह जड़ी बूटी हमारे लिए कितना फायदेमंद है। तो दोस्तों, सबसे पहला फायदा इसका यह है कि अगर इस जड़ी बूटी को तेल में पकाकर दर्द के स्थान पर मसाज किया जाए तो दर्द दूर होता है। और हाँ दोस्तों, अगर किसी के पैरों में जलन होता हो तो इस अमर बेल को पैरों के नीचे रगड़ने से पैरों का जलन दूर होता है। लेकिन रगड़ना कैसे है, वह तरीका मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ज़मीन में लकड़ी रख के आग लगाना है और जब आग जलने लगे तो जलते हुए आग को हटाकर ज़मीन को साफ करना है और उस आग को जब आप हटा देंगे तो वहाँ का ज़मीन जो है गर्म हो जाएगा। तो उस गर्म ज़मीन में आपको इस अमर बेल को रखना है और इस तरह से रखने के बाद, इस तरह से रखने के बाद उसके ऊपर पैर रख के आपको पैरों को तालू को रगड़ना है इस तरह से। तो दोस्तों, अगर इस तरह से आप पैरों को तालू अमर बेल की इस जड़ी बूटी पर रगड़ते हैं तो आपके पैरों का जलन बिल्कुल दूर हो जाएगा। इतना फ़ायदेमंद होता है यह जड़ी बूटी, जिसे हम ज़मीन बेल के नाम से जानते हैं, या फिर कहा जाए तो एक अमर बेल का ही प्रजाति है। क्योंकि दोस्तों, इसमें दो चार पाँच प्रजाति होता है। एक अमर बेल होता है, गगन बेल होता है, आकाश बेल होता है। तो ये जो है ज़मीन बेल है। यह ज़मीन में फैलता है, ज़मीन में ही रहता है और जो आकाश बेल है वो पेड़ों के ऊपर चढ़ कर रहता है। तो दोस्तों, इसके और भी फ़ायदे हैं। अगर इसे पीस कर इसका पेस्ट बनाकर चेहरे पर लेप किया जाए, मक्खन मिलाकर तो चेहरे में चमक बढ़ने लगता है। और हाँ दोस्तों, यह बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। देखिए, जिस तरह से यह दिख रहा है, आप देख रहे होंगे बाल के जैसा ही तो दिखाई दे रहा है। यह बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर इसे तिल के तेल में पकाकर, तेल बनाकर रख लिया जाए तो जो लोग हैं गंजा, जिनके सर में बिल्कुल बाल नहीं है तो उन लोगों के लिए यह फ़ायदेमंद है। यानी बालों में किसी भी प्रकार का रोग लग गया हो तो उस रोग को नष्ट करने के लिए, ठीक करने के लिए यह अमर बेल बहुत ही फ़ायदेमंद है, यानी ज़मीन बेल। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, ताकि आप इसे पहचाने रहोगे तो इसका इस्तेमाल करोगे और ज़रूरत में यह आपके काम आएगा। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हमें ही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी फ़ायदेमंद हो, लाभदायक हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, pahadi ayurvedic.